हेलो दोस्तों, आज अगेन विजय केडिया सर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। बट विजय केडिया सर से रिलेटेड बातें का मतलब ये नहीं है कि आ, इनसे रिलेटेड बातें करने वाले हैं, इनके शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। कौन सा शेयर है उससे रिलेटेड बातें करेंगे, ठीक है, जहां पर इन्होंने एक थोड़ी सी अब जो हिस्सेदारी है वो बढ़ाते हुए नजर आए हैं और कंपनी का एनालिसिस करेंगे। ओके, और कुछ चीज़ें मैं आपको और बताता हुआ नजर आऊँगा, तो यहाँ तक लास्ट में वीडियो तक बने रहिएगा, आपको चीज़ें समझ में आएगी, ठीक है। और वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट रहेगी, I am Smallcap Investor channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और चीज़ों को सीखे। सीखने का तरीका वीडियोज है, है ना, बहुत सारी चीज़ें आपको डेली बेसिस पे सिखाती रहती है, तो सीखने की हमेशा लालसा रखें। जब सीखने की लालसा रखेंगे तो हमेशा अच्छा ही रहेगा। बाकी बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, लाइक COMMENT SHARE करिएगा। सीखना और अच्छे से सीखना चाहते हैं तो हमारा कोर्स है basics to advance technical research fundamental, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, क्यों बेचना है। जब क्यों क्या कैसे के जवाब आप ढूंढने निकलते हो ना, तो दुनिया में क्यों क्या कैसे के जवाब आ, किस लिए, ये जवाब ढूंढते ढूंढते लोग अरबपति खरबपति और पता ही नहीं क्या क्या आविष्कार कर चुके हैं। तो ये जवाब आप ढूंढो, ठीक है। शेयर क्यों भागता है, क्यों गिरता है, जब ये जवाब मिल जाएंगे तब पैसे बनेंगे। तो पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online note सब कुछ दिया जाता है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए और साथ में अगर काम करना चाहते हैं इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करो। ओके, पोर्टफोलियो साइज बड़ा हो तो और अच्छी बात है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं, तो हम यहाँ पर बात करेंगे किससे रिलेटेड, हम बातें करेंगे अगेन विजय केडिया सर से रिलेटेड। तो विजय केडिया सर एक अच्छे बड़े इन्वेस्टर है, हम सभी को पता ही है, ठीक है। तो मैं इस इन उस शेयर से रिलेटेड बातें करूं उससे पहले आपको बताना चाहता हूं। देखिए क्या होता है, कभी-कभी ना दूसरों को स्टाइल और दूसरे को स्टाइल को फॉलो करके, ठीक है, उनके स्टॉक्स को फॉलो करके अच्छे अच्छे खासे यहाँ पर क्या है पैसे बनाए जा सकते हैं, ठीक है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि मैं आपको आ, बता रहा हूँ कि आप इस चीज़ को फॉलो करो और उसके बेसिस पे पैसे बनाओ। अपने खुद की इंटेलिजेंस यूज़ करोगे ना तो और ज़्यादा पैसे बनाते हुए नजर आओगे। बट दूसरों को फॉलो करके भी यहाँ पर अच्छी खासी वेल्थ क्रिएट की जा सकती है। That is my motto to tell you कि यहाँ पर इस तरीके से पैसे बनाए जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपकी अगर हम बात करें, इनका नाम है मोनिश पाबरी पबराई। अगर हम बात करें आ, ये है जो वॉरेन बफेट को फॉलो करके, ठीक है, वॉरेन बफेट जी का जो सर का स्टाइल है उसे फॉलो कर करके ना यहाँ पर मिलेनियर और बन चुके हैं। और ये बात करें अच्छा खासा फंड, एक एक बिलियन डॉलर का फंड यहाँ पर ये मैनेज करते हुए नजर आते हैं। तो यही कहने का मतलब है कि यहाँ पर आप दूसरों के स्टाइल को फॉलो करके भी पैसा बना सकते हो, ठीक है, इन्वेस्टमेंट वर्ल्ड में।
ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है, सिंपली यहाँ पर इन्वेस्टमेंट को फॉलो करके यहाँ पर पैसा बनाया जा सकता है। तो हम वही चीज़ यहाँ पर बातें करने वाले हैं। तो हम विजय केडिया सर की बात कर रहे थे, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि विजय केडिया सर ने एक शेयर है जिसमें SIYARAMSILK, उसमें कुछ परसेंटेज यहाँ पर इंक्रीज करते हुए नजर आए, 0.03% उनके पास पहले था, अब उसमें उधर ये क्या है थोड़ा सा इंक्रीज करते हुए नजर आए। तो उसी शेयर से रिलेटेड हम बात करने वाले हैं, SIYARAMSILK से रिलेटेड कैसा है ये शेयर जानेंगे, ठीक है, और जानेंगे इस कंपनी के बारे में। तो कंपनी क्या है, सियाराम का कपड़ा आप सभी ने पहना ही होगा, ठीक है, यहाँ पर नॉर्मल कपड़े आते हैं एक अच्छे खासा। तो यहाँ पर देखिए is a textile manufacturing company है। It is engage in the manufacturing fabric and readymade garment, specially in the men's wear section. यहाँ पर हम बात करें लाइक कंपनी एक्सपोर्ट करती हुई नजर आती है अबू धाबी, ऑस्ट्रेलिया, बहरीन, यहाँ पर देखिए बांग्लादेश, कंबोडिया, कनाडा एटसेट्रा। और, और इस कंपनी के बारे में जानना है तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि ये कंपनी है क्या, ठीक है। और, और ज़्यादा यहाँ पर पढ़ना है तो कंपनी के नोट्स एंड ऑल यहाँ पर पढ़ लीजिए, कंपनी के आपको पता चल जाएगा कि इसके आ, क्या ड्रॉबैक्स हो सकते हैं, कब यहाँ पर क्या है, कैपेक्स प्लान आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर यहाँ पर देखिए रणबीर कपूर इनके ब्रांड एम्बेसडर है, ठीक है। अलग अलग तरीके के यहाँ पर आपको इस कपड़े मिलते हुए नजर आ जाएंगे, अपैरल्स मिलते हुए नजर आ जाएंगे, रिटेल के इनके आउटलेट भी है, वो भी आपको यहाँ पर पता चल जाएगी। ओके, <coughs> ये इनके ब्रांड है, वो आप यहाँ पर जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको पूरा का पूरा यहाँ पर सब चीज़ समझ में आती हुई नजर आएगी। ओवरऑल बात करें तो टेक्सटाइल का बिजनेस है और अच्छा खासा बिजनेस है, अच्छी खासी क्लोथिंग है इनकी। बात करें यहाँ पर सियाराम की, तो यहाँ पर देखिए स्मॉल कैप कंपनी है और हमारे चैनल का नाम भी है I am small cap investor. तो हम इसलिए यहाँ पर छोटे छोटे शेयर से रिलेटेड बातें करते रहते हैं। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, याद रखिएगा। तो मैं स्टाइल की बात कर रहा हूँ, तो जब हम स्टाइल की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर देखिए स्टाइल में आपको क्या देखना है, स्टाइल में पैसा बनाना है। इनका व्यू क्या है, इनका व्यू है आ, कि ऐसी कंपनी खरीदी है जो चीप है और आगे चल के टाइम देने पर वो पैसा बना सके। तो वही स्टाइल की अगर मैं बात करूं तो उसके लिए क्या है, कंपनी का सस्ता होना बहुत जरूरी है। कंपनी का यहाँ पर अच्छे के साथ में सस्ता ब्रांड नेम ये सब चीज़ होनी बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर देखिए स्मॉल कैप सबसे पहले, क्योंकि पैसा ज़्यादा बनेगा तो स्मॉल कैप में बनेगा, पहला सेक्टर। दूसरा लार्ज कैप में अगर आप सोचोगे पैसा बनेगा वहाँ सेफ्टी मिलेगी, पैसा ज़्यादा नहीं बनेगा। दूसरा यहाँ पर तो रिस्क रहेगी बट यहाँ पर पैसा ज़्यादा बनेगा। हम बात करें पी रेशो, तो देखिए इंडस्ट्री का पी अठारह का, ये अभी भी दस के पी पे यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सस्ता नजर आता है, ठीक है। बट स्टिल मैं हमेशा कहता हूँ पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, ज़्यादा पी है गिर जाएगा, बेकार है, और कम पी है अच्छा है, ऐसी कोई डेफिनेशन नहीं है। बट स्टिल यहाँ पर देखिएगा पी यहाँ पर दस का है, ठीक है। वेल्थ क्रिएशन के यहाँ पर आपको सब चीज़ यहाँ पर बताता हुआ नजर आ रहा हूँ। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आर ओ सी आर ओ ई क्या है, आ, अच्छी खासी नजर आती है, तेईस, तेईस परसेंट सत्ताईस परसेंट के आर ओ साथ है। इसके अलावा देखिए कंपनी यहाँ पर डिविडेंड देती है कि लंबा जब रख रहे हैं किसी शेयर को तो ऐसा भी तो होना चाहिए कि डिविडेंड भी मिलता हुआ नजर आए, है ना, ताकि हर साल एक छोटा छोटा डिविडेंड मिलेगा, कम से कम उससे खर्चा चल जाए, ठीक है। पर प्लेजिंग की बात करें तो प्लेजिंग जीरो है, इंट्रेंसिक वैल्यू 442 के आसपास है और उसी के आसपास शेयर चल रहा है। बुक वैल्यू से लगभग डबल है, ठीक है, डबल से आसपास है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखे तो यहाँ पर देखिए कभी ये शेयर 2018 में सात सौ अड़सठ के आसपास था और उस तरीके का भाव अभी तक नहीं पहुंचा। क्या वहां तक पहुंच सकता है? डेफिनेटली पहुंच सकता है, उसके ऊपर भी जा सकता है। तो ये सारी चीजें हैं जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी हम देखें कंपनी के नंबर्स और बाकी इसके पीयर्स के साथ यहाँ पर आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि सेम पीयर्स, ठीक है। यहाँ पर देखिए सियाराम तो एक तो बड़ा ब्रांड, साथ में सबसे पहले तो यहाँ पर डिविडेंड देखिए, डिविडेंड अच्छा खासा देता है, दूसरे पीयर्स डिविडेंड नहीं दे रहे, ठीक है। बात करें मार्केट कैप की, market cap decent market cap है, ठीक है, दूसरे कम है या ज़्यादा है, बट स्टिल यहाँ पर देखिए पी रेशो, तो यहाँ पर देखिए इसका पी रेशो दस का है और बाकी का पी रेशो देखिए किसी का अठारह का है, किसी का एक सौ सोलह का है, किसी का अड़सठ का है, किसी का कितना है, ठीक है। तो सस्ते में भी आपको नजर आ गया, सस्ता नजर आ गया, डिविडेंड मिलता हुआ नजर आ गया, ठीक है, मार्केट स्मॉल कैप हो गया और कंपनी कैसा कर रही है। और हम बात करें चार्ट तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है कि शेयर गिरता हुआ नजर आ रहा है, बट स्टिल इसके भाव नहीं आए हैं वो जो पहले के भाव थे। तो स्मॉल कैप इस तरीके से बिहेव भी करती है, जब भागती है भागती है, जब गिरती है गिरती है। इसके अलावा क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो क्वार्टरली रिजल्ट्स आप देख सकते हैं कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर भागती हुई नजर आ रही है, ठीक है, अच्छा खासा परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। और इस बेसिस पे यहाँ पर देखें तो चढ़ते बढ़ते कभी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं, कभी यहाँ पर सेल्स कम हो रही है, कभी ज़्यादा हो रही है, वो इसका मैं इसी तरीके से यहाँ पर टेक्सटाइल बिजनेस काम करता हुआ नजर आता है। बट स्टिल यहाँ पर आप देखोगे तो कंपनी क्या है, पॉजिटिव यहाँ पर दिखाई देती है, ईपीएस ठीक ठाक यहाँ पर नजर आता है। मार्जिन की बात करें, मार्जिन कभी ज़्यादा कभी कम, और शेयर मुझे लगता है कि एक दो क्वार्टर के बाद यहाँ पर चलना भी शुरू हो जाए, ठीक है ना, तो इस चीज़ को भी ध्यान देना है। बट स्टिल याद रखिए, मैं कह रहा हूँ चलना शुरू हो जाए तो इसका मतलब बाइंग सेलिंग की कोई बात नहीं कर रहा हूँ। ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है, बट यहाँ पर देखें तो फिर भी डबल होता हुआ नजर आया है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी है। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी का अच्छे खासे रिजर्व्स पड़े हुए हैं। <coughs> बोरोइंग थोड़ी सी यहाँ पर बढ़ी है और दस लाख दस करोड़ रुपए इन्वेस्ट वर्किंग प्रोग्रेस में थोड़ा सा 132 करोड़ का वो इन्वेस्टमेंट और कैश भी है छोटा मोटा। बात करें पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं और यहाँ पर आप देखिए प्रमोटर्स अपने शेयर बेचना नहीं चाहते, बल्कि यहाँ पर आप देखोगे तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी थोड़ी सी परसेंटेज में यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है। एफ I की होल्डिंग यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है इस क्वार्टर में। इसके साथ में डी I की बात करें वो कम हुए हैं, बट यहाँ पर विजय, विजय किशन लाल केडिया जो इन, है 22 दिसंबर को इन्होंने आ, मतलब दिसंबर 2022 में से पहले यहाँ पर बाइंग करनी शुरू करी थी और लगभग अभी भी यहाँ पर थोड़ी सी हिस्सेदारी बढ़ाते हुए नजर आए हैं सर। तो यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर ब्लॉक डील्स वगैरह आप देख सकते हो, ठीक है, और कुछ यहाँ पर बाइंग सेलिंग चलती ही रहती है। अभी बात करें तो चीप नजर आता है, सही नजर आता है, इतना खास भी नहीं फंडामेंटली है, बट जब चीज़ें चलनी शुरू होती है अंडर वैल्यू है, डेफिनेटली अंडर वैल्यू जब चलना शुरू करेगी तो पैसा भी बना के हुए नजर आएगी। तो हम बात करते हैं यहाँ पर SIYARAMSILK की, तो यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड बात कर लेते हैं। तो चार्ट से रिलेटेड एक बार देख लेते हैं। तो चार्ट में बात करेंगे और देखेंगे, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखने की कोशिश करो। सीखने के तरीके मैं हमेशा बार बार आपको बताता हूँ कि यहाँ पर कोर्स करिए, है ना, साथ में वीडियोस देखिए, तो अपने आप यहाँ पर चीज़ें समझ में आती हुई नजर आएगी। बात करते हैं यहाँ पर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और टेक्निकल से रिलेटेड यहाँ पर बात करते हैं। तो देखिए चीज़ें भागने के बाद एक अच्छा खासा रनअप जब सबने दिखाया था तब इसने भी दिखाया था। उसके बाद एक लंबे कंसोलिडेशन में चल चुकी है। नीचे की बात करें तो चार सौ रुपये, ऊपर की बात करें तो लगभग सात सौ रुपये के आसपास, है ना। इसने एक रेंज बना रखी है दो सौ रुपये के बीच में। ये जिस दिन इस पर्टिकुलर लेवल को यहाँ पर ब्रेक करता हुआ नजर आएगा, ठीक है, यहाँ पर बात कर लेते हैं, साढ़े छः सौ के आसपास का लेवल ब्रेक करेगा, इसमें एक तेजी होती हुई नजर आ सकती है। जो इसे इसका जो ऑल टाइम हाई है ना, उसके पास यहाँ पर लेकर जा सकती है, जो कि सात सौ पिचासी के आसपास है। तो इस लेवल तक का यहाँ पर टारगेट फिर आते हुए दिखाई दे सकते हैं। और जब चीज़ें चलना शुरू करेगी तो अच्छा खासा भागती हुई नजर आएगी। गिरावट की बात करें तो देखिए अभी क्या टेक्निकली अच्छा है, तो टेक्निकली अभी अच्छा नहीं नजर आता, है ना, चीज़ें और गिरती हुई नजर आ सकती है। और साथ में अगर हम बात करें सपोर्ट भी नजर आ रहा है यहाँ पर, तो सपोर्ट भी है, बट स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। मैं सिंपली एक आइडिया बता रहा था कि किस तरीके से आप छोटी सी कंपनी, एक ऐसी कंपनी को बाई करके जो जो अपनी इंडस्ट्री में अच्छी है, ठीक है, और जब चलना शुरू करेगी तो शायद अच्छा खासा पैसा भी बना दे, बट टाइम देना पड़ता है, और टाइम दोगे तो उस तरीके से डिविडेंड भी दे रही है, है ना, और बोनस हम वगैरह हमने देखा नहीं है, अदरवाइज आपको पता चलेगा कंपनी डिविडेंड दे रही है, बाई बैक भी करती हुई नजर आ रही है, सात सौ बीस रुपये के भाव पे बाई बैक भी कर, कर रखा है इन्होंने, है ना। तो सात सौ बीस बाई बैक का मतलब क्या है कि इतना सूनर और लेटर शायद जा सकता है, है ना। स्प्लिट की बात करें, स्प्लिट भी है, बोनस भी कंपनी देती हुई नजर आ रही है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर एक स्टाइल को पिक करके, उनके स्टाइल को पिक करके लंबे टाइम में शायद पैसा बना सकते हो। स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, किसी के स्टाइल को फॉलो नहीं करना है, खुद की स्टाइल बनाई हुई, खुद का यहाँ पर चीज़ों को देखिए, सीखिए, तब आपको और ज़्यादा समझ में आएगा। और उसके लिए आप चाहो तो हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, साथ में काम कर सकते हो। Thank you so much, God bless.